Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइस, जैसा कि आपको पता है कि canine distemper नामक एक बीमारी बहुत ज़्यादा खतरनाक एक डिजीज़ है और बहुत सारे डॉग्स को इफेक्ट कर रही है। तो गाइस, आज मैं आपके लिए एक treatment लेके आया हूं canine distemper के लिए। अगर गाइस आप उसको प्रॉपर टाइम से प्रॉपर वे से अपने veterinary doctor की सलाह पर अगर उस treatment का आप यूज़ करते हो तो चांसेस हैं कि आपका जो डॉग है बच सकता है। तो गाइस देखते हैं कि वो क्या treatment है। वीडियो को लास्ट तक आपको जरूर देखना है और अभी सभी फ्रेंड्स में आप शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए हम करते हैं स्टार्ट। तो गाइस क्या होता है कि अभी हमारे पास जो डिजीज है ना वो है canine distemper. क्या है? Canine distemper. ध्यान से देखते रहना एक एक बात को, मैं क्या क्या बात आपको बताऊंगा, ठीक है। Canine distemper जो एक बीमारी होती है ये एक वायरल डिजीज होती है। कौन सी डिजीज होती है? Viral disease. Viral disease का मतलब क्या होता है? जो एक वायरस से फैलती है। अगर ये भाई वायरल डिजीज होगी तो कोई ना कोई तो वायरस होगा, तो वो कौन सा वायरस होता है हमें ये पता होना चाहिए। ये वायरस होता है हमारा पैरामिक्सो वायरस। कौन सा वायरस? पैरामिक्सो वायरस। या कहीं पे आपने देखा होगा ये लिखा मिलेगा आपको मोरबिली वायरस। क्या मिलेगा? मोरबिली वायरस। ये भी नहीं दिखता, अगर आपको लिखा हुआ तो आपको डायरेक्ट ऐसे लिखेगा कि CD वायरस। क्या मतलब? Canine distemper virus. तो ये होगी वायरस की बात। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अब हम बात करने करेंगे सिम्टम की, कि इसके अंदर क्या-क्या सिम्टम नजर आते हैं। तो पहले नंबर पे तो आपको यही नजर आएगा discharge from eyes. Discharge from eyes मतलब आपको आईज से डिस्चार्ज दिखेगा। सेकंड आपको ये नजर आएगा डिस्चार्ज फ्रॉम नोज, आपको नोज से एक डिस्चार्ज देखने को मिलेगा। थर्ड मेन जो इसके अंदर सिम्टम देखने को मिलता है आपको हाई फीवर, मतलब इसमें टेम्परेचर हाई मिलेगा और बेसिकली 103 डिग्री, पॉइंट सेवन डिग्री, ये गलत लिख दिया मैंने, 103.7 डिग्री फ़ारेनहाइट कुछ आपको टेम्परेचर इसमें देखने को मिलेगा। आगे आपको इसके अंदर वोमिटिंग भी देखने को मिल सकती है, ठीक है, उल्टी भी करता हुआ आपका डॉग नजर आएगा। क्रॉनिक सिचुएशन है तो इसके अंदर आपको chewing gum fits नजर आएंगे। Chewing gum fits, जैसे कि आपको एक वीडियो भी नजर आ रही होगी ना, इस डॉग की कितनी ज़्यादा हालत ख़राब हो रही है, तो उसी के ऊपर वीडियो है आज की, ठीक है। Chewing gum fits के साथ साथ बॉडी के अंदर बहुत सारे sheizers भी डेवलप होंगे, झटके से मारना स्टार्ट कर देगा डॉग, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे हमें सिम्टम जो देखने को मिलता है वो नर्वस फॉर्म से रिलेटेड है। नर्वस मतलब माइंड से रिलेटेड है, ब्रेन से रिलेटेड है, दिमाग से रिलेटेड है। तो वो कौन सा हमको देखने को मिलेगा? एपिलेप्सी।
एपाइल्सपी जिसको हम मिर्गी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मिर्गी, ठीक है। जब मिर्गी के जो दौरे उठने स्टार्ट हो जाते हैं ना तो उसको हम एपाइल्सपी बोलते हैं। अब इसके अंदर साथ में अगर क्रोनिक सिचुएशन है ना तो एक सिम्टम और नजर आता है आपको, सलाइवेशन। सलाइवेशन का मतलब क्या होता है? एक्सेसिव मात्रा में डॉग में लार आ जाना। जैसा कि आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा ना कैसे chewing gum fits हो रहा है, तो chewing gum fits के बाद उसमें क्या पैदा हो रही है, उसमें लार पैदा हो रही है। तो इस पोर्शन से भी आप एक बार देख लो क्या क्या सिम्टम है। मेन ये सिम्टम है जैसा कि आपको नजर भी आ रहा होगा। और एक इसके अंदर ना कॉमन एक सिम्टम आपको देखने को मिलेगा, वो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, रिड्यूस्ड एपेटाइट। रिड्यूस्ड एपेटाइट इसका मतलब क्या होता है? भूख कम हो जाना। आगे भी आपको एक, एक सिम्टम और देखने को मिल सकता है, इसमें ना लूज मोशन भी आपको देखने को मिलेंगे। क्या मिलेगा आपको इसके अंदर? लूज मोशन भी देखने को मिलेगा। लूज मोशन मिलेगा, रिड्यूस्ड एपेटाइट, बेसिक आपको ये चीजें देखने को मिलेगी। डिस्चार्ज क्या हो सकता है canine distemper के अंदर? अगर आपके डॉग सफर कर रहा है तो स्टार्टिंग में तो क्या होगा, पानी आएगा आंखों से, बाद में वो जो डिस्चार्ज है म्यूकस की फॉर्म कन्वर्ट कर देगा, मतलब वो गाढ़ा होता जाएगा। तो गाइस ये कुछ मेन ऐसे सिम्टम है जैसा कि मैंने यहाँ पे दिखाया। लेकिन कुछ इसके अंदर एक जो हम एक जो कॉमन सिम्टम लेके चलते हैं ना वो होता है कफ। तो इसके अंदर आपको कफ भी नजर आएगी, जब खांसी करेगा तो कफ भी होगा, और साथ में ही इसके अंदर आपका जो डॉग है लिथर्जिक कंडीशन से सफर करेगा, ठीक है। लिथर्जिक मतलब बहुत ज़्यादा ही कमजोर हो जाएगा। तो भाई ये तो थे सिम्टम, ठीक है। अब हम बात करेंगे treatment से रिगार्डिंग पॉइंट, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट अब पार्ट स्टार्ट हो गया है। एक बार मैं इसको जल्दी जल्दी रफ कर दूं, ठीक है। इसने फटाफट आप इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि कोई रह ना जाए, ठीक है। हमें हमारे डॉग्स को बचाना है कैसे मर्जी करके, ठीक है। अब आपको पता है कि यार canine distemper का कोई treatment फिक्स होता ही नहीं है, लेकिन हमें कुछ तो करना है ना, हम अपने डॉग के लिए कुछ तो करें। जान से प्यारा डॉग होता है हमारा और हम कुछ नहीं कर रहे उसके लिए, उसको ऐसे ही छोड़ रहे हैं, तो यार ऐसे थोड़ी ना होगा। तो अब हम आपको treatment बताते हैं। कोई treatment नहीं सजेस्ट करता कि कोई अच्छा एक treatment हो, हमारा डॉग बच जाए, लेकिन हम आपको आज एक बढ़िया सा एक treatment बताएंगे। अगर आप प्रॉपर वे से अगर इनिशियल स्टेज में आप अप्लाई करोगे तो आपका डॉग बच सकता है, ठीक है। हाथ जोड़ के मैं यही निवेदन करूंगा। तो सबसे पहले जो treatment की अगर मैं बात करता हूँ, आपको treatment के अंदर देखने को मिलेगा, सबसे पहले हमें एंटीबायोटिक्स देनी पड़ेगी। एंटीबायोटिक्स कौन सी? Broad spectrum antibiotics. Broad spectrum, bore मत हो ना इस वीडियो से, ठीक है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स, ठीक है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स देनी पड़ेगी, जो बेसिकली कौन सी होती है वो भी मैं लिख देता हूं यहां पे। आप इंजेक्शन डाइक्रिस्टिसिन, डाइक्रिस्टिसिन भी लगवा सकते हो। बेसिकली 250 mg आप इसका यूज कर सकते हो। और इसका जो रूट क्या रहेगा, आईएम रहेगा। आईएम का मतलब इंट्रामस्कुलर। अगर ये नहीं मिल रही, ठीक है, अगर ये नहीं मिल रही तो हमें क्या यूज करना है, इंजेक्शन एम्पीसिलिन। कॉमन है ड्रग जो है ये भी, ठीक है।
ये आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगी, इसको भी आप आईएम दे सकते हो। तो ये तो रही बात हमारी एंटीबायोटिक्स की। अब क्या होता है, canine distemper के अंदर पेट में एसिडिटी बन जाती है, तो उस एसिडिटी से डॉग को बचाने के लिए हमें एंट एसिड देना पड़ेगा। एंट एसिड कुछ मेडिकेशन है, हमें वो देनी पड़ेगी। तो एंट एसिड मेडिकेशन कौन सी है? वो है जी रेनिटिडीन। रेनिटिडीन ये भी इंजेक्शन की फॉर्म में आती है। इसकी डोज रेट क्या रहेगी? वन से two M G पर के जी बॉडी वेट। लेकिन इसका जो रूट ध्यान देना है, ओनली हमें आईवी ही देना है। बेटर रिजल्ट पाने के लिए हमें आईवी देना है, ठीक है। अब थर्ड पोजीशन पे, थर्ड नंबर पे क्या आता है? अब canine distemper है, लूज मोशन तो हुए होंगे, तो बॉडी क्या हो जाएगी? डिहाइड्रेटेड हो जाएगी, और साथ में भूख भी तो नहीं लग रही है उसको, तो उसकी पूर्ति करने के लिए हमें आईवी फ्लूइड्स देने पड़ेंगे। आईवी फ्लूइड्स, इसका मतलब क्या होता है? आईवी फ्लूइड्स का मतलब सेलाइन जो बोलते हैं ना, नॉर्मल लैंग्वेज में हम इसको सेलाइन बोल देते हैं, जिसमें आप डीएनएस दे सकते हो, जिसमें आप आरएल भी दे सकते हो। और कितना देना है ये भी ध्यान दे लो, हाफ लीटर लिख रहा हूं, ठीक है, आधा लीटर आप दे सकते हो। और बेसिकली आईवी फ्लूइड तो ये होता ही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब डॉग ना canine distemper के अंदर ना बहुत ज़्यादा विचलित सा हो जाता है। विचलित का मतलब बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब सा हो जाता है, तो उसको बचाने के लिए हमें हमारे डॉग को सेडेटिव देना है। क्या देना है हमारे डॉग को? सेडेटिव्स। तो सेडेटिव्स में हम क्या देंगे भाइयों? सेडेटिव्स में हम सिक्विल देंगे हमारे डॉग को, ठीक है। सिक्विल कितना देंगे? हाफ एम एल देंगे, ठीक है, ज़्यादा नहीं देना है हमें। हमारे डॉग को जो सिक्विल है वो हाफ एम एल देना है, और जो बेसिकली I am ही देना है। I am का मतलब क्या होता है? इंट्रा मस्कुलर, यानी मसल्स के बीच में, मसल्स के अंदर हम ये इंजेक्शन लगाएंगे। अब मैं बात करता हूं आगे। अब क्या हुआ गाइज, इसके अंदर ना आंखों से आपको म्यूकस नजर आएगी या एक डिस्चार्ज नजर आएगा, तो उसको वॉश करने के लिए हमें बोरिक एसिड का यूज करना है। बोरिक एसिड की जो आई ड्रॉप्स आती हैं मार्केट में, जो बेसिकली डॉग्स के लिए बनी होती है, हमें उसका यूज करना है। और इससे तो आप वॉश कर दोगे, आईज को क्या किया आपने, वॉश कर दिया, लेकिन माउथ को भी तो वॉश करना है, तो आप कैंडी लोशन, ठीक है, कैंडी लोशन अगर आप यूट्यूब पे सर्च करोगे या उस पे सर्च करोगे आपको मिल जाएगा। तो कैंडी लोशन से आपको माउथ को वॉश करना है। क्या करना है? माउथ को वॉश करना है। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये प्रोसेस भी। अब आगे मैं एक पॉइंट आपको बताऊंगा, लेकिन एक बार अगर आप इस चीज़ का स्क्रीनशॉट लेना चाहोगे ले लेना, अगर आपको बाद में स्क्रीनशॉट लेना है तो वो बाद में भी आप ले सकते हो। अब गाइज इसके अंदर ना नर्व से रिलेटेड भी इश्यूज हमें देखने को मिलते हैं, तो उसको बचाने के लिए हमें क्या देना पड़ेगा भाइयों? हमें नर्वाइन टॉनिक देने पड़ेंगे, ठीक है, ध्यान देना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नर्वाइन टॉनिक के अंदर आप न्यूरोबियोन दे सकते हो, न्यूरोबियोन या और भी बहुत सारे इंजेक्शंस की फॉर्म्स आती हैं नर्वाइन टॉनिक में, तो ये दे सकते हो। ये अब क्वेश्चन माइंड में आता है कि यार हम जो न्यूरोबियन दे रहे हैं वो कितना दें, बेसिकली कितना हमें देना है, तो वो चीज़ ध्यान से आप सुन लेना। ये आप एक एम एल दे सकते हो, आंख में थोड़ा सा कुछ चला गया था यार, ठीक है। ये आप वन एम एल दे सकते हो और इसको आप I am दे सकते हो, ठीक है, इसको आप I am दे सकते हो। तो ये नर्वाइन टॉनिक है, तो न्यूरोबियन मैंने इसके अंदर एक एम एल इंजेक्शन दे दिया, इंट्रामस्कुलर दे दिया। लेकिन अब माइंड में क्वेश्चन आता है कि यार कितने दिन दूं, तो हमें कितने दिन देना है ये, पाँच दिन तक। हमें जो ये सारा का सारा treatment है पाँच दिन तक हमारे डॉग के ऊपर ज़रूर अप्लाई करना है। तो ये छः स्टेप थे, ये तो ज़रूर आपको फॉलो करना है। एक बार देख लूँ और मैं सोच लूँ अगर कोई रह तो नहीं गया कोई पॉइंट, मेरे अकॉर्डिंग तो कोई पॉइंट नहीं रहा, ठीक है। अब मैं इसको रफ कर रहा हूँ, अब मैं आपको एक रामबाण चीज़ बताऊंगा, ठीक है, treatment से ही रिगार्डिंग है। ये तो स्क्रीनशॉट ले ही लिया होगा आपने I think, है ना, तो स्क्रीनशॉट ज़रूरी है भाई, ले लेना। लेकिन एक बात ज़रूर ध्यान में रख लो, इस treatment को फॉलो तभी करोगे जब आपके वेटनरी डॉक्टर आपको सलाह देंगे कुछ ना कुछ, ठीक है। तो treatment करना ज़रूरी है यार। अब हमें पता है इसका कोई फिक्स treatment नहीं होता, लेकिन हम हमारी तरफ से तो सिम्टोमेटिक treatment तो दे ही सकते हैं ना, तो हम कोशिश तो करें, ऐसे हार नहीं माननी हमें। अब मैं जो आपको बता रहे, बताने जा रहा हूँ, अब गाइज आपने एक चीज़ सुनी होगी कि एंटी सीरम देते हैं वेटनरी डॉक्टर। आपको क्या करना पड़ेगा, वेटनरी डॉक्टर की सलाह से एंटी सीरम का यूज़ करना है। किसका? एंटी सीरम मेडिकेशंस, ठीक है, एंटी सीरम का यूज़ करना है। तो वो मेडिसिन कौन सी आती है, वो आती है कैंगलोब, कैंगलोब डी करके, ठीक है। डी यहां से क्या डिनोट करता है, डिस्टेम्पर। इसका मतलब क्या है कि ये डिस्टेम्पर रोग के अंदर देने वाली एंटी सीरम होती है। इस मेडिसिन का यूज़ आपको वेटनरी डॉक्टर की ही सलाह पे ही करना है, उनकी देखरेख में ही करना है। ध्यान देना, बहुत ज़्यादा सीरियस एक चीज़ है जो मैं बता रहा हूँ। अब मेरे प्यारे दोस्तों, इसके अंदर जो हाइपर इम्यून इम्यूनोग्लोबिन भी हम इसको बोल सकते हैं, ठीक है, इसके अंदर इम्यूनोग्लोबिन्स पाए जाते हैं, इम्यूनोग्लोबिन्स। अब अगर इम्यूनोग्लोबिन्स होगा तो आपके डॉग की बॉडी में ये एंटीबॉडीज जनरेट कर देगा, एंटीबॉडीज जनरेट कर देगा, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एंटी सीरम भी आप दिलवा सकते हो। और इसकी एक विशेषता बताऊं ना मैं आपको, बड़े ही ध्यान से सुनना यार इस बात को। इसकी क्या विशेषता रहेगी, ये डायरेक्ट करेगी अटैक, किसके ऊपर डायरेक्ट अटैक करेगी, वायरस के ऊपर। जो canine distemper का जो वायरस था, पैरामिक्सो जो वायरस था, उसके ऊपर डायरेक्ट अटैक करेगी कैंगलोब डी डिस्टेम्पर। जो ये मेडिकेशन मैं आपको बता रहा हूँ एंटी सीरम मेडिसिन है, जैसा कि आपको स्क्रीन पे भी नजर आ रहा होगा, ये एक इंजेक्शन की फॉर्म में आती है, आपको ये देना है।
तो मेरे प्यारे दोस्तों, अब माइंड में क्वेश्चन आता है कि यार मैं इसको कब तक दूं? ये आपके वेटनरी डॉक्टर की सलाह पर ही आपको देना पड़ेगा। और कब तक की बात करें तो जितना ड्यूरिंग ट्रीटमेंट चल रहा है आप इसको डेली भी दे सकते हो। पप्स के अकॉर्डिंग और अडल्ट डॉग के अकॉर्डिंग ये अलग अलग होता है, आपके वेटनरी डॉक्टर बताएंगे कंडीशन देख के, ठीक है। अब मैं बात करता हूं इसकी डोज रेट की। डोज रेट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। क्या ज़रूरी है? डोज रेट। भाई बिल्कुल भी बोर नहीं होना यार, हमारे डॉग की लाइफ का सवाल है, ठीक है। तो डोज रेट क्या रहेगी? 0.4 ml पर केजी बॉडी वेट। अब पर केजी का मतलब क्या है? वन केजी, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ वन केजी ताकि आपको इजीली समझ आ जाए। और अब मैं बात करता हूँ इसके रूट की। अब रूट का मतलब क्या होता है कि हमें ये किस किस वे में हम दे सकते हैं। तो हम इसको आईएम दे सकते हैं, आईएम का मतलब हम मसल्स में लगा सकते हैं, हम इसको आईवी दे सकते हैं। आईवी में गाइस एक बात बता दूं, अगर क्रोनिक सिचुएशन है ना, मतलब बहुत ज़्यादा सीरियस सिचुएशन हो गया तो आईवी बेस्ट रहेगा। और आप साथ में सबक्यूटेनियस यानी चमड़ी के बीच में भी आप दे सकते हो इस इंजेक्शन को। तो ये एक रामबाण एक मेडिसिन थी जो मैंने आपको बता दी है। अब साथ में एक पॉइंट और मैं बताऊंगा, क्लियर कर लेना, लेकिन सबसे पहले मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आप अपने वेटनरी डॉक्टर के पास डिस्कस कर सको इस मेडिसिन के बारे में, इस इस प्रोसेस के बारे में, ताकि हमारा डॉग बच जाएगा, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ, अब कुछ ना ड्रॉप्स आती हैं, जैसे मैंने एक वीडियो बनाई हुई है canine distemper जो सप्लीमेंट्स वगैरह जो है उसके ऊपर है। तो मैंने जो एक ड्रॉप बताई है, एक तो है वाइवूसीड के नाम से, वाइवूसीड आप इसको दे सकते हो, ये ड्रॉप है, ठीक है। ड्रॉप वाइज आपको कंटिन्यू रखना है, डेली आप दे सकते हो, दो टाइम दे सकते हो, ठीक है। कितना भी दे दो कोई साइड इफेक्ट नहीं है, हमें तो हमारे डॉग को बचाना है, कैसे भी करके हम बचाएं, ठीक है। एक वाइवूसीड के अलावा एक आती है सी डी पेट के नाम से, ठीक है, तो हम ये भी दे सकते हैं। तो यार जो आज मैंने बताया ना, एक हाथ जोड़ के आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा, अपने वेटनरी डॉक्टर की सलाह पर आपको ये चीज़ें फॉलो करनी है। ऐसा नहीं है कि आपको पता चल गया और मैं घर ला के सारी मेडिसिन मैं ट्रीटमेंट कर रहा हूँ। देखो मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो वेटनरी डॉक्टर को ही पता होती है, आपके वेटनरी डॉक्टर ही करेंगे। मैंने जो आज की जो वीडियो बनाई है सिर्फ आपकी हेल्प करने के लिए बनाई है, ताकि कुछ भी ना हो तो एटलीस्ट हम कुछ तो करें, हमारे डॉग को बचाएं तो सही। तो मेरे प्यारे दोस्तों प्लीज़ हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करूंगा, इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करना, बिकॉज हम डॉग से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस बनाते रहते हैं, आप वीडियोस चेक भी कर सकते हो। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much.